नई आबकारी नीति से शराब माफियाओं पर अब नकेल कस सकेगी। बगैर बिल के शराब बेचने वाले शराब कारोबारियों की अब खैर नहीं होगी, क्योंकि नई आबकारी नीति के तहत शराब खरीदने पर बिल भी देना अब जरूरी हो चुका है। आबकारी विभाग ने इसे लेकर आदेश भी जारी कर दिए। बिल नहीं देने की शिकायत मिलने पर आबकारी विभाग द्वारा शराब दुकानदार पर सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। इसी के चलते आबकारी विभाग द्वारा शराब दुकानों पर एक हेल्पलाइन नंबर भी चस्पा किया गया है, जिस पर ग्राहक शिकायत कर सकता है। देखिए MP News TV पर इंदौर सहायक आबकारी अधिकारी की खास वन टू वन चर्चा।
मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में कुछ माह पूर्व जहरीली शराब कांड हुआ था। इस सनसनीखेज घटना में कई लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। इस घटनाक्रम के बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आबकारी नीति में बदलाव किए थे और ये अनिवार्य कर दिया गया था कि किसी भी शराब दुकान पर बिना बिल के शराब बिक्री नहीं होगी। आज इसी मसले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सहायक जिला आबकारी अधिकारी। सीधे जुड़ेंगे उनसे और कुछ सवालात करेंगे। सर, इस नई आबकारी नीति का कितना सख्ती से पालन करवाया जा रहा है जमीनी स्तर पर?
और ज़मीनी स्तर पे हमारे जितने भी फील्ड के अधिकारी हैं वो सारी दुकानों पे जा रहे हैं, औचक निरीक्षण होता है और हम खुद इस चीज़ को मॉनिटर कर रहे हैं कि भाई क्वालिटेटिव चीज़ें अच्छी मिलें, लोगों को उचित दाम जो निर्धारित दर है उस पे ही शराब मिले। और इसके लिए जो दुकानदार हैं उनको ये हम कहते हैं कि भाई जितने भी ग्राहक आ रहे हैं उनको आप बिल दीजिए। और ग्राहकों से भी हम ये उनसे हम गुजारिश करते हैं कि आप बिल लीजिए, आप आप दुकानदार से आप बोलिए कि वो बिल दे आपको, या आपका हक है। और इससे दो चीज़ें हैं कि आपको एक तो सही रेट मिलेगा और दूसरी बात है कि आपके पास एक प्रमाण है कि आपने क्वालिटेटिव जो सरकार द्वारा जो गुणवत्ता पूर्ण शराब जो दुकानों से विक्रय की जा रही है वही उनको मिल रही है। तो इस बात के लिए ये दोनों पक्ष पे लागू होती है। ग्राहक भी उतने ही उस पर थोड़ा सा अपनी जाग, जागरूकता इस चीज़ को रखें कि जब भी वो दुकान पे जाए तो इस चीज़ को बोले कि भाई आप हमको बिल दीजिए आप जो है। तो ये चीज़ें दोनों तरफ से होंगी। तो चीज़ें चूँकि अभी ये इस बार ये एक्सपेरिमेंटल दौर पे हुआ, ये पहली बार ऐसा हुआ कि हम दुकानों से बिल दे रहे हैं लोगों को, तो इन चीज़ों में थोड़ा जनता जनार्दन का भी हमको सहयोग मिलेगा, तो ये चीज़ें सफल होंगी, आगे बढ़ेंगी और दोनों के हित में है ये, पब्लिक के भी और उसके लिए भी जो शासन के भी हित में है ये।
सर, क्या किसी ग्राहक ने ये कंप्लेन की है आबकारी विभाग को कि उसको बिल नहीं दिया गया है शराब दुकानदार के द्वारा?
और नहीं, कुछ शिकायतें आती हैं कि साहब बिल हमको नहीं दे रहे हैं, तो उस पर जाके तत्काल कार्रवाई हम करते हैं। वहाँ पे देखते हैं कि भाई ऐसा नॉर्मली तो दुकानदार खुद कहता है कि बिल लेके जाएं। एक थोड़ी एक व्यवहारिक थोड़ी दिक्कत आ रही है कि कई बार ऐसा होता है, खासकर देशी मदिरा दुकानों पे, क्योंकि जो ग्राहक हैं, जो उनके जो मैक्सिमम जो ग्राहक देशी हैं उसमें वो लेबर क्लास या जो मजदूर वर्ग है, तो वो ये कहते हैं कि साहब हमें क्यों बिल आप दे रहे हैं ज़बरदस्ती। वो थोड़ा सा एक उनके अंदर उस तरह से अवेकनिंग नहीं है कि उनको लगता है कि ऐसा तो नहीं कि हमारा इसमें नाम पता नोट हो रहा या कुछ ऐसा रहा। तो ये भ्रांतियाँ भी थोड़ा सा पब्लिक या जो ग्राहक हैं उनके मन में ऐसा नहीं होना चाहिए, वो फेंक देते हैं। आप कई बार मैं, मैंने देखा है कि काउंटर के नीचे बिल फेंक के चले जाते हैं। तो हम इसमें अवेकनिंग भी ला रहे हैं धीरे धीरे, संभवतः इस साल के बाद वो रेगुलर हो जाएंगे, क्योंकि पहला मैंने आपको बताया कि पहला साल है, प्रायोगिक है ये, और आगे हम इसमें जनता जो जनार्दन है या जो ग्राहक लोग हैं उनको भी हम इस चीज़ की अवेकनिंग दे रहे हैं कि आप उसको बिल लीजिए आप, और आपके हित में है ये जो है।
परंतु सर, नई आबकारी नीति के तहत तो बिल को अनिवार्य रूप से कर दिया गया है शराब दुकानों पर, परंतु आज भी इंदौर में ऐसी कई शराब दुकानें जहां पर कि बिल नहीं दिया जा रहा है ग्राहकों को। क्या कुछ कार्रवाई की है आपने?
आ, इस संबंध में आ, कुछ हमारे अधिकारियों ने जा कर के दुकानों पे चेक किया, औचक निरीक्षण किया है और उनको समझाइश भी दी है, कुछ केसेस भी बनाए हैं। तो बताया आपसे ना कि मतलब उसमें जैसे भी हमको कंप्लेंट मिलती है और हम इस चीज़ को पब्लिक डोमेन में अपना हमने नंबर डाल रखा है, उस एरिया के जो सहायक जिला आबकारी अधिकारी हैं, उस एरिया के जो आबकारी उप निरीक्षक हैं, और उसमें हमने बोर्ड भी लगा रखा है, उस पर स्टिकर भी लगा रखा है कि आप बिल प्राप्त करें, दुकानों से ग्राहक बिल प्राप्त करें। और उस चीज़ में कोई या इस संबंध में अगर उनको कोई दिक्कत हो रही हो तो हमने अपना नंबर, मतलब मेरा मतलब कि जो सहायक जिला आबकारी अधिकारी उस एरिया के हैं या आबकारी उप निरीक्षक उस एरिया के हैं, उनका नंबर दे रखा है, दुकानों पे चस्पा है, और वो तत्काल हमको फ़ोन करते हैं, हम उनके निराकरण करते हैं अगर कोई इस तरह की शिकायतें आती हैं तो। और ग्राहकों से भी और दुकानदारों को दुकानदारों को भी हम जाकर इस बात को निर्देश देते हैं कि कोई भी ग्राहक आए, आप बिना बिल के उसको शराब मत दीजिए जो है।
सर, यदि यह नई आबकारी नीति का सख्ती से क्रियान्वयन होता है ज़मीनी स्तर पर, तो निश्चित तौर पे जो नकली शराब होती है और जो एमआरपी से ऊपर शराब बेची जाती है उस पर नकेल कसी जा सकेगी। क्या कहेंगे आप?
बिल्कुल, आपका कहना बिल्कुल सही है। आ, हमारे सामने जो विगत करीब छः सात महीने पहले पहले मुरैना से घटना, पहली घटना प्रकाश में आई थी जहरीली शराब की, फिर मंदसौर में जो इस तरह की कुछ घटनाएं हुई, तो उस पे शासन ने जो मंथन किया, उनको लगा कि जो भी ग्राहक है वो शराब जो है वो शासन द्वारा निर्धारित जो आउटलेट हैं वहीं से ले, और इसके इसके लिए ही ये बिल की सिस्टम लागू किया गया कि आपके पास बिल रहेगा तो आपके पास एक प्रमाण है भाई हमने इस दुकान से ये शराब लिया है, और वो गुणवत्तापूर्ण शराब होगी, क्योंकि जो हमारे देशी शराब दुकानें जो होती हैं वो वेयर हाउसेज से जो सरकार द्वारा जो निर्धारित गुणवत्तापूर्ण शराब होती है वही वहाँ पहुँचाई जाती है यहाँ, और जो विदेशी शराब होती है वो एफ एल टेन से जाती है, जो विदेशी मदिरा भंडागार हैं। तो ये दोनों शासन के द्वारा अधिकारी यहाँ नियुक्त हैं गुणवत्ता को मेंटेन करने के लिए या उस पर सप्लाई करने के लिए। तो इससे जो जो फुटकर दुकानें हैं वहाँ से ग्राहक अगर शराब ले रहे हैं, उनके पास बिल है, तो उनके पास एक प्रमाण भी है भी हमने उस दुकान से लिया है, इस रेट में लिया है और ये शराब जो है वो गुणवत्तापूर्ण है। ये अपने आप में एक प्रमाण होगा उनके लिए। तो हम सभी से इस बात के लिए भी आ, लोगों से इस बात की अवेकनिंग हम कर रहे हैं, ग्राहकों से स्पेशली, कि आप बिल मांगें और अपना बिल लीजिए। आप एक दो मिनट टाइम लग सकता है, लेकिन उसको उससे आप सुरक्षित रहेंगे और कम से कम जो अवैध अड्डे हैं या वहाँ से शराब नहीं, समानांतर इसके हम ये भी कह रहे हैं कि कहीं कहीं कुछ अवैध अड्डों पे भी शराब मिल रहे हैं, उस पर कार्रवाई भी कर रहे हैं। कई केसेज हमने बनाए, कई नॉन बेलेबल ऑफेंस में हमने लोगों को बंद भी किया जो अवैध अड्डों से शराब बेच रहे थे। तो दोनों काम एक साथ चल रहा है, समानांतर ये भी चल रहा है कि कहीं अवैध अड्डे से शराब न मिल रहा, बिकने पाए, और जनता को भी ये बताना है कि अवैध अड्डों से शराब आप मत लीजिए क्योंकि उसका कोई आपके पास प्रमाण नहीं है।
जी हाँ, निश्चित तौर पे तो ये थे सहायक जिला आबकारी अधिकारी जिन्होंने इंदौर की जनता से अपील की है कि कोई भी व्यक्ति बिना बिल के शराब नहीं ले शराब दुकानों से, और यदि कोई शराब दुकानदार मना करता है बिल देने से तो उसकी शिकायत आबकारी विभाग में करे। आबकारी विभाग उपरोक्त शराब दुकानदार के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करेगा। कैमरामैन अरुण यादव के साथ युवराज सिंह पुरावत की रिपोर्ट, MP News इंदौर।